सब्सक्राइब तो नो हाव तो कैलकुलेट दा आव तो जाज और पर्स इन नॉर्मल कंडिशन एंड वैन यू आ दूइंग एनी स्टेनियस एक्सराइज जब हम भागते हैं खेलते हैं एड़ टाइम यू काउंट यूर पर्स फ्रॉम है क्योंकि उसकी स्पीट पल्स की तनी तेज होती है आप यहां से उसको काउन नहीं कर सकते हो हम फिर यहां फ्रोट से करते हैं यह आपको पता होना चीए बुक में आपको कोहीं नहीं लिखा होगा ठीक है जब आप किसी कॉंपेडिशन में किसी एक्टिविटी में आप थो हंड़र फॉर्टी सिक्स्टी सेवंटी एटी एंड समटाइम एटी प्लस तो एड यह टाइम देर इस नो वेटो ट्राउंट यूर पलस एट फ्रओं यूर रिस्ट वह हम थोर से चल करते हैं ए एक तो जब भी हम कोई श्पॉर्ट्स एक्टिविटी करते हैं आपको मैं एक एक लाएग्जामपल बताता हूं देशिवन क्रॉस कंट्री क्रॉस कंट्री रेस होगी है क्रॉस कंट्री ये ऋनो इस क्रऊस कंट्री प्थ नहीं पता है वी है वेरी गोट वे जो लॉंग डिस्टेंस रेसी होती है उसको हम क्रॉस कंट्री बोलते हैं यह कुश्चन आपको पूछेंगे वाइवा में तो आप बैठेर होगे वहापे लिख लिए अगरो साथ साथ कुछ कि मैराथन रेस क्या होती है कि इसको बोलते हैं मैराथन रेस लॉंग डिस्टेंस इवेंट क्रॉस कंट्री मैराथन रेस 42.195 किलोमेटर वाकिंग ओती हैं 50 किलोमेटर 25 किलोमेटर ठीक है तो वहाँ पर क्या आपका स्पोर्स यूर गॉइंग फॉर मैराथन रेस आपने यहां पर जरंदर में भी यहां पर मैराथन रेस होती हैं इंडिपेंड किसी भी इवेंट में आप करवा सकते हों आपका रेजिंग और फंड ठीक है आपने देखा होगा कि डिफरेंट सीटीज में यह रेस हम करवाते हैं मेराथन रेस फॉर एनी कॉस जैसे आपका है से रिलेटीड हो गया सो देट पीपल विल बी अवेर स्लोगन उन्होंने लिखे होते हैं सबने ठीक है जो आपके अथलीट होते हैं आपके हो पूरे सीटी में वह बैनर्स होर्डिंग लगा कि उन्होंने अवेर्नेस एक कंपेंड चुरू किया होता है रिगार्डिंग ऐसी कोई भी आपको कहलो पूरे स्टी बारे में आपके इतनी बड़ी एक मेरत होती है जिसमें वर्ल्ड वाइट बहुत आते हैं इंटरनेशन लेवल पे कोई बीडिजीज कोई बी आपको वायर्में को यसी चीज़ जिसके बारे में आपने पीपल को अपना अवेर करना आपने को एक मैसीज देना अब है तो यह डीजीजर अवन ऑफ दाबैस्ट ने टो बहाँ पर एक जोटे बड़े बुडे सबसें पार्टी स्पेड करते हैं कि में पर पश्वारा। समय होता है पीज के लिए हो सकती है डिजीज के लिए हो सकती है आपको funding raised करना ऑंको रेस करना हो किसी भी चीज़ के कि जब भी हमारे जब एन वेन वी आरे इन एन येस देज आलसो वन इवेंट क्या होता था कि स्पोर्ज आप हम वहां पर गई हैं नहीं इस करने गांधी नगर वहां पर उन्होंने का आपके हैव यू सीटी आपने गांधी नगर देख लिए जो कोचिस क्या उनका दवे हाओ टेकल विद्धा ट्रेनिस सारे बोलेंगे नहीं देखा है तो सैटरडे को क्या करते हैं और आपको सीटी दिखाते हैं तो सारे वहां ट्रेनिस बड़े खुश है कि आज हमको गुमाएंगे आज हमारा कुछ नहीं वरकाउट नहीं होगा हो सकता हम गारी में जाएंगे तो वह अपनी साइकर ले ले लेते हैं दोस हुआ रहा ओल्ड कोचिस जो आपके जारा है इसकी ह और बच्चों को बहुते हैं चलो जी स्टार रणिंग आज आपको गांधी नगर दिखाते हैं पूरा और वी स्टार दा एक दो तीन पांट दस किलोमेटर हो गया पूरा सहरे सेक्टर में आदे गिर रहें कर रहें कोई नहीं पूछता है अधिशन लॉंग डिस्टेंस वह सैटरेटे को होती है वीकेंड में सो दैट संडे आपको पूरा रहस्तों फिर आपको नेक्स वीकों बोलेंगे हां जी गांधी नेगर गूमना है तो सारे बोलेंगे नहीं सारा हमने नहीं नहीं और वाइज और गर्श के लिए इवान होत आपको वहापे ट्रेनिंग जो आपका फिजिकल फिटनेस है नहीं होता है जिनका इंडोरेंस अच्छा होता है यह नो प्रॉब्लम बट आफ्टर टू और थ्री मंथ वाट हैपन आपको थ्री मंथ के बाद वह इतना फिट कर देते हैं आप उसके बाद आपको बोलेंगे कैमपस एंड वन राउंड फियर कैमपस इस तो एंद हाफ किलोमेटर्स और यॉर इसली गोंग फॉर देट तो एंद हाफ किलोमेटर्ट थ्री राउंड और फॉर राउंड विदाउट अनी फटीग यूर बोड़ी इस एक्लेमिटाइजिशन उस्टू एट पर्टिकुलर एक्टिविटी जो लोड़ वो स्टार्टिंग में हम थकते थे गिरते थे ना यो दो मीने के बाद क्या हो गया वो लड़के लड़कियां सब एक्वल और वो पूरा आपका टैन किलोमेटर्स का करने के बाद भी बिलकुल नॉर्मल तो यह आपकी बॉड़ी इस अमेथड अब लोग भी बहुत से जाते ना जिम जोएन करते हैं वह एक मिन्हें दो मिन्हें बड़े अच्छे कपड़े केट शूज खाना पीना बैक सारा वह एक मिन्हें बड़ा शौब होता है दूसरे मिन्हें थोड़ा जब लोडिंग शुरू होती नहां और तीसरे मिन्हें के सब्सक्राइब बात खत्म है मैक्सीमम जो बच्चे हैं लोग हैं हुआ आपका रेगुलर वन येर्या शिक्स मन नहीं जाते हैं चोड़ देते हैं और उसका क्या साइड इफेक्ट होता है इंस्टेट ऑफ गोईंग फॉर फिटनेस यू गेन यूर वेट अफैट गेन करना शुरू कर देते हैं तो दिस इस दा में रीजन की कंटीनुटी में जब भी कोई आपने एक्टिविटी करनी है अगर वो कंटीनुटी में नहीं होगी है और इस टोटली वेस्टेस और टाइम एंड मनी वो शौक शौक में देखने को लगता है ना इतना अच्छा बॉड़ करनी पड़ती आपको एक दिन भी मिस नहीं करते हैं जो बॉड़ी विल्टर होते हैं ना ट्रेनिंग जो बॉड़ी विल्डिंग करते हैं यहा जो भी इंटर नेस्सिल पे कहीं पर किसी केम्प में एंगेज है दे नेवर मिस सिंगल सेशन ऑफ एक सेशन भी क्यों बॉड़ी ओपने आप मांगती है जो जो रनिंग करने वाला होगा ना वो बारिश व बरसात और धूर गर्मियों उसने स्वेरे अपने के डालनी है जो जैसे आपने दिखा हुआ कुछ सेर करने जाते हैं उन्होंने जा कि इसमें जो हमने कल आपको जो साइकोलोजी बने चेप्टर बताया था डेफिनेशन होगी इसमें दो स्टेजिज आपकी आती है काटी है ड्वेल्पमेंट ठीक है जैसे आपका हम कोई भी एक्टिविटीज करते हैं तो उसमें दो जीजे होती हमारी लाइफ में एक ग्रो कि यह पड़ा नहीं होगा आपने पड़ा होगा ऐसा होई नहीं सकता है कि इसमें ग्रोथ क्या होती है आपके बॉड़ी का हाइट इसमें जो टेंजिस होते हैं ठीक है जो ग्रोथ होती है that we can see with our open eyes यह छोटा था यह लंबा हो गया यह हेल्टी हो गया साइज बड़ा हो गया छोटा मोटा जो भी वी कन सी विद आर ओपन आइज डैट इस ग्रोथ हर बच्चे की ग्रोइंग स्टेज होती न एक से जोती है उसके बाद क्या होता है आपकी हाइड बंद हो जाएगी आपकी जो ग्रोथ होगी है वह स्टॉप आपके ड्वेल्पमेंट फिजीकल मेंटल शोशल इमोशनल चलती रहती है वह हम देख नहीं सकते हैं विद उपन आई ठीक है वह इंटरनल आपके सिस्टम आपके और गेंज यह वह आपके ड्वेल्पोर है कहां पे हो रहे हैं ऊपर नीचे जो भी है डैट इस आ तिल ड्वेल्पमेंट आपकी सीधी बेटा एक मेंटल इमोशनल शोशल फिजीकल यह सारी आपकी ड्वेल्पमेंट डिफरेंट स्टेजिस में होती है एज वी स्टडिए इन दे फर्स्टेटर वट इस दाइम और अबजेक्टिव औप फिजीकल एजूकेशन दीक है वह अबज फिजीकल में आपका क्या होगा रिलेटेट हो आपका फिजीकल एक्टिविटी इमोशनल आपके इमोशन कैसे है ठीक है शोशल में आपका शोशली अड्जेस्मेंट कैसी है लोगों के साथ कैसा है आपका होता ना कई लोगों की अपने आस्परॉस में भी क्या होती है नही कि अब आपको यहां बोलते हैं ना कई भार यहां भी देखना बैग उठा के बच्चे एक दूसरे के इदर से उदर कर देते हैं मैंने इसके साथ नहीं बैटना है यह बैग उदर हो गया आप लोग का भी मिरकाली होता होगा तो दैट इस अमीन तिंग अगर आप किसी टीम मे के लोगे आप बोलोकि जी मैंने इसके साथ रूम कर नहीं है मैंने इसके साथ नहीं है यह सीनियर एह जूनियर को अब को अब यह कि किस के और करता था क dauert आता था व्यूह को मैश के बारे में होता था जो उड़कर का एक्दमासफेर आप ययॉर गया पर लिए यह में रहो इंटारी डिफेनेट होता है उसको वो शेयर नहीं करतें लोग वहां पर दूसरे से कॉन्फिक्ट भी होते हैं कैप्टन सम्टाइम रिजन वाइस भी होता है स्पोस्स आपका नॉर्थ का कोई कैप्टन है तो वह क्या बोलेगा कि मैं नॉर्थ का प्लेयर को पिक कर लेत का कोई बहुत डिफरेंस नहीं है बट जो जिसको चांस मिलिया वो क्लिक कर गया वो चला गया तो यह यह चीज़ें आपको बहुत काउंट करती हाई लेबल पे और जो स्पोर्स करता होगा वह आपको कहीं भी किसी भी सुसाइटी में इसली अड़ेस्टेबल हो जाए कि विकॉज यू है तो बेदा रूल एंड रेगुलेशन ऑफ दे गेम आपको क्या होगा अभी देखा ना काल पर सुन इंडिया का मैच स्लो रणिंग स्लो बॉलिंग फाइन हो गया आपने अगर देख लो इवन अगर आप कुछ नहीं कर रहों बट आपका रन रेट जो ब कि एमपायर ने दूसरी वाल वां किया आप तीसरी वाल गए आप से बाल लेका आप तो आप जाओ बैठ जाओ सीधे रूल एंड रेगुलेशन है तो अगर आप वहां पे गेम में अगर वो फॉलो नहीं करोगे फुटबाल होकी में रेड कार येलो कार मिल गया आप तो ब मैच या हाँ या मैडल का कोई मैच खेर रहे हो और आपने एक आपकी एक गलती से आपकी पूरी टीम बाहर होगी तो उस प्लेयर को कोई लेगा दोबारा जब सेलेक्शन की बारी आएगी वो पहले ही बोलेंगे नहीं तो इसलिए आपको कैप्टन की मैनेजर की टीम के इसलिए करते हैं कि आपका इमोशनली कल्चर आप सबके साथ बैठो उठो सबको देखो और यूशुट भी है वन्टीम वन प्लेटफार्म आपने देखा होगा आपसक्रेइड जितना चला हमारा कोई भी जॉब ले लो वहां पर हर जगाज डिफरेंट को आज पूटाज थैक्विश्पोर्स में है चेह स्पोर्समें प्लेटफ़ॉस में किसी के माइन्ड में नहीं होता है वह एक ची अगर आपने कोई भी चीज करवानी है तो बच्चों की जो एजुकेशन है जो बच्चों का ग्राउंड लेवल वह इतना अच्छा कर दो कि उसको अपने आप जो अच्छा चीज है सामने आएगा तो वहां पर कोई वो नहीं होता है और ना किसी को कोई पूछता है ना आप क इनिशियल स्टेज हमारी ग्रोथ एंड डेल्पमेंट से शुरू होती है डेल्पमेंट के डिफरेंट क्रेक्टर सिक्स हो जाते हैं यह आपको इस ही चैप्टर में नाइस में साइकोलोजी एंड स्पोर्स नेक्स में जो टॉपिक है डैट इस आप सब पर वह हैं अधिज सबसे में कुरूशियल स्टेज होती है हर की लाइफ की यही आपका एक जिसको हम बोलते हैं मैचोर्टी के और हम जा रहे होते हैं यही स्टेप जहां पर होता है जहां से आदमी बनता है बिगरता है सब कुछ करता है जो एज आपकी यहीं से आपका सारा जिसको बोलते हैं एक सीडिया हम चड़ते हैं इफ यह स्टार्ट विद दा राइट पाथ और बहुत से जो क्राइम हो रहे हैं वो दैट इस इन दा एज अव दिस आपने इवन युएस से जितने यू के अगेरा में चोटे चोटे बच्चे आ रहे हैं दे आर फाइरिंग ओपन इन स्कूलेज़ इस वहां पर आपने इंडिया में यहां पर अगर आपने कोई गन पर चीस करनी है वैपन लेना है तो फिर्स आप आप टेक दा लाइसेंस प तो उसी से वह क्या टीनेजर्स में यह बहुत जादा यह आ रही है आपने देखा होगा सम टाइम इन डिफरेंड वो जो मॉम्मडन कंट्रीज हैं वहां करते हैं ना नमाज पार्ट पर रहें कर रहें वहां पर उन्होंने उपन फारिंग कर दी तो यह मतलब इसलिए वह ज होता है क्या सोचते हो आप इस एज में लो प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम नहीं होती है सबसे में क्या है प्रॉब्लम कर बाइज में तो एग्रेशन एग्रेशिव नेचर कोई भी कुछ बोल दे एक दम एग्रेशिव यह सब को होता है सब इस ते से निकलें ठीक है इस सबसे में आपका जो आती है प्रॉब्लम डैट इस एग्रेसिव बिहेवियर रिखो को पॉइंच लिखा दिटा हूँ इसमें से आपको जितने आप लिर्म कर सकते हो आपको आपको इसली यू नर्न डैट लांट एग्रेसिव यह एवियर एक्स्बेनहा पर यह प्रॉफ एडिंग मैं लिखा देता हूँ आपको वे आपको देंग्सिदेंट हाइड निस्टेक्स निस्टेक्स इंपॉर्टेंस गिवन तू किसको देते हो इंपॉर्टेंस तो इंपॉर्टेंस जिसकों ने चली फ्रेंड्स अरकली बेन होता है उसने बोल दिया तो वो सिर्बाथे पे बगर वाले बोलते रही नहीं वह कुछ नहीं इंपॉर्टेंस गिवन टू यूर फ्रेंड जिसकों बोलते पीयर ग्रूप्स देन वह भी हम लिख सकते हैं डैटिस साइबर साइबर क्राइम साइबर यूज अब दिस दैन नेगलेक्ट फैमिली शोशल स्टेटस सबसे मीन होता सोशल स्टेटस अपने आपको then there is a change in physical emotional behavior physical emotional behavior changes that is the main causes wastage of time इसकों बोलते टाइम वेस्ट करना यहां खड़े होगे चार इदर को इदर हो सारा दिन आपने टाइम पास कर दिया हुएं पे देन डिफलेक्स अब्स द्रग्स डिफ्लेक्ट्ट्र वार्श द ड्रग्स एंड लिधा शूनते हैं अभी इतना टॉपी गोई रहा तुम एक दूसरे को बोरें आप नहीं आप सुदर के तो दूसरे को बोलने की जुदत नहीं जो आप साइबर वाला बो रहे थे नहीं देट इस अडिक्शन अडिक्शन टू साइबर क्राइम कहलो आप यह आपका फोन हो गया सैल फोन यह सारा उसी में आ जाते हैं देन इन इन एडिक्वेट रेस्ट एंड स्लीप वाइलेंस लिए हैं वाइलेंट हो जाते हैं अग्रेसिव एंड वाइलेंट पी लिख सकते हो इसको आप इक अथा लिख सकते हो कितने पॉइंस हो गई है एट बोलना मेटा दुबारा क्या क्या लिखा श्वास करेंगे अडिक्ष एंड सकते हैं लिख स्वी शोशल स्थ इन एडिके घ्रेस्ट एंड स्वी एंड एंड लन स्वीड्यू और इन इन एडिके रेस्टर और्वेट श्यप्ष्ट्यव हाँ हाँ जो जैसे उसको करने दो हमने करते इसके इलावा आपको कोई और भी लिख सकते हैं तो बैटा उनको सोने दो अभी इसमें मैंने लिखा है ना रेस्ट एंड स्लीप का लिखा है ना पॉइंट है कि इस आपने आयती हैं सारी तीजें देखें डिस इस प्रेक्टिकल थेंग यह कोई एक्जामपल तो सामने आगे हैं यह साथ आगया आपको एक्जामपल भी